नमस्कार दोस्तों, mausamtajasamachar में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। और मौसम विभाग को लेकर अभी-अभी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, अगले 48 घंटे आप सभी के लिए बेहद ही खास रहने वाले हैं, क्योंकि एक और चक्रवाती तूफान बेकाबू हो गया है, जिसकी वजह से साथियों भारी बारिश, आंधी और तूफान लगभग 10 राज्यों में चलने वाला है। दिल्ली में दोस्तों भयंकर आंधी की चेतावनी जारी कर दी है और आईएमडी ने एक नया अलर्ट जारी किया है। दिल्ली एनसीआर में अब मौसम करवट बदलने वाला है। मौसम विभाग के मुताबिक आगामी दो दिन तक दिल्ली में, दिल्ली का जो आसमान है इसमें बादल छाए रहेंगे। इसके साथ कुछ जगहों पर हल्की बारिश भी होगी। इससे तापमान में तीन डिग्री तक की कमी देखने को मिलेगी। वहीं साथ ही बता दें, मौजूदा वक्त में पंजाब और राजस्थान पर भी एक चक्रवाती तूफान बना हुआ है। यही नहीं, एक पश्चिमी विक्षोभ भी हिमालय क्षेत्र की ओर बढ़ रहा है। साथ ही एक ट्रफ रेखा महाराष्ट्र से निकलकर कर्नाटक और तमिलनाडु तक जा रही है। तो ये निश्चित है कि महाराष्ट्र, कर्नाटक और तमिलनाडु में झमाझम बारिश होने वाली है। साथ ही ठंडे और गर्म बादलों का मिश्रण जम्मू कश्मीर पर बना हुआ है और यह धीरे-धीरे आगे की ओर बढ़ रहा है। इन बादलों में कुछ 50 डिग्री सेल्सियस तक गर्म है, जबकि कुछ 50 डिग्री सेल्सियस तक ठंडे हैं। बताते चले, मौसम परिस्थितियां उत्तर पश्चिम भारत के मैदानी इलाकों में आंधी और बारिश के लिए अनुकूल माहौल बना रही हैं। मौसम का पूर्वानुमान जारी करने वाली एजेंसी स्काईमेट वेदर रिपोर्ट के मुताबिक जो चक्रवाती तूफान सक्रिय हुआ है, इसके कल दिल्ली पहुंचने की संभावना है। इससे दिल्ली एनसीआर में 20, 21 और 22 अप्रैल के दौरान गरज चमक के साथ बारिश की संभावना है। इस दौरान तेज गति से हवाएं चलेंगी। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो पंजाब, हरियाणा, राजस्थान के कुछ हिस्सों में गरज चमक के साथ बारिश की संभावना है। आंधी और तेज हवाएं चलने से नुकसान की आशंकाएं भी बनी हुई है। पंजाब, हरियाणा, राजस्थान के साथ ही दिल्ली के कुछ हिस्सों में वज्रपात भी हो सकता है। देश का एकमात्र चैनल है जिस पर मौसम से जुड़ी बिल्कुल लेटेस्ट और सटीक जानकारी आप तक अपडेट करवाई जाती है। इसलिए अभी भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। साथ ही बता दें कि जो चक्रवाती तूफान सक्रिय हुआ है, इसकी वजह से दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और मध्य प्रदेश के साथ ही छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, गुजरात, दोस्तों इन राज्यों में अलर्ट किया गया है। मौसम से जुड़ी सभी राज्यों के लिए, सभी राज्यों की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। साथ ही आप हमारे वीडियो किस राज्य से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में हमें अवश्य बताएं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।